Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में अमेरिका के ओरेगन प्रांत में Bubonic Plague का एक मामला सामने आया है, जिसके कारण एक बार फिर से महत्वपूर्ण चिंता का विषय पैदा हो गया है, क्योंकि Bubonic Plague के कारण चौदहवीं शताब्दी में यूरोप की लगभग आधी आबादी समाप्त हो गई थी। यूरोप की पांच करोड़ जनसंख्या के समाप्त होने के कारण इसको black death के भी नाम से जाना जाता है और ये इतिहास की सबसे बड़ी महामारियों में शामिल है। इसलिए आज बात Bubonic Plague पर ही इन फोकस के प्रोग्राम में, और हमारे टॉपिक का नाम होगा क्या हमें Bubonic Plague से परेशान होना चाहिए। सबसे पहले देखते हैं कि इस टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा के सामान्य पक्ष क्या होंगे। सबसे पहले हमने उस खबर को जान लिया है जिसके कारण ये टॉपिक चर्चा में है, यानी अमेरिका के ओरेगन प्रांत में एक मामला सामने आया है और ये वर्ष 2005 के बाद पहला मामला है जो ब्यूबोनिक का अमेरिका में सामने आया है। इसी के कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में है। तो इसके बाद हमारे हमारे लिए जानना जरूरी है कि Bubonic Plague वास्तव में होता क्या है, इसके लक्षण क्या है, और जो चौदहवीं शताब्दी में Bubonic Plague फैला था जिसमें यूरोप की लगभग आधी आबादी समाप्त हो गई थी, लगभग 50 मिलियन लोगों की डेथ हुई थी, जिसको black death के नाम से भी जाना जाता है। उस black death का प्रभाव क्या था और क्या वर्तमान में जो केस आया है इससे हमें चिंता करने की आवश्यकता है, इस पक्ष को भी समझेंगे। और अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है ये यूपीएससी की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और उसके स्वास्थ्य संबंधी खंडों से जुड़ेगा, और साथ ही आप इसको प्रश्न पत्र पहले के शहरीकरण से संबंधित समस्याओं से भी जोड़ करके देख सकते हैं प्रश्न पत्र एक के। हम आगे बढ़ें इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाइए, तभी हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन प्राप्त करने में आपको आसानी होगी और उन प्रोग्राम का लाभ आप उठा सकते हैं। साथ ही हमारे सभी इनफोकस प्रोग्राम के जितने भी प्रोग्राम होते हैं उनकी पीडीएफ फाइल आपको इनफोकस Drishti IAS के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध कराई जा रही है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां डिस्क्रिप्शन में जाकर के आप उसकी पीडीएफ फाइल प्रोग्राम की डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि Bubonic Plague क्या होता है। ये एक संक्रामक बीमारी है जो बैक्टीरिया से फैलती है। जिस बैक्टीरिया से ये फैलती है उसको जानते हैं यर्सिनिया पेस्टिस। और क्योंकि ये एक जूनोटिक बीमारी है, जूनोटिक बीमारी का मतलब क्या है कि जो जानवरों से मनुष्य में फैलती है, जूनोटिक बीमारी है। तो जूनोटिक बीमारी होने के कारण ये छोटे जानवरों और उनके पिस्सुओं में रहता है और ये बैक्टीरिया और उसके माध्यम से मनुष्यों में फैलता है।
पिस्सू एक बहुत ही छोटा सा इंसेक्ट है जो मनुष्य के शरीर पर अगर आ जाए तो उससे खुजलाहट भी होती है, खुजली जैसे लक्षण पैदा होते हैं। तीन तरीकों से Bubonic Plague फैल सकता है और तीन तरीकों से फैलने के कारण सामान्य तौर से इसे तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है। एक को कहा जाता है Bubonic Plague, एक को कहा जाता है सेप्टिसेमिक Plague और एक को क्या कहा जाता है pneumonic plague. तो तीन तरीकों से फैलता है, तीन तरीकों से संक्रामक होता है, संक्रमण इसका होता है। एक संक्रमित पिस्सू के काटने से होता है, दूसरा संक्रामक शारीरिक तरल पदार्थ या दूषित सामग्री के साथ असुरक्षित संपर्क के कारण होता है, जैसे चूहे द्वारा, जो संक्रमित चूहा है अगर उसके द्वारा काट लिया जाता है तो उसके कारण भी होता है। और pneumonic plague से पीड़ित अगर कोई व्यक्ति pneumonic plague से पीड़ित है, यानी जब इसका बैक्टीरिया आपके फेफड़ों में प्रवेश कर जाता है तो उसको कहते हैं pneumonic plague. तो अगर कोई व्यक्ति pneumonic plague से पीड़ित है तो उसके, उस रोगी की सांस की बूंदों यानी ड्रॉपलेट्स के कणों का अंतःश्वसन द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश कर जाने से भी ये फैलता है। इसके सामान्य लक्षणों की बात करें तो सामान्य लक्षणों में Bubonic Plague, जैसा कि अभी आपको बताया, बैक्टीरिया जो है इसका ये lymph nodes में प्रवेश कर जाता है। lymph nodes क्या होता है? ये हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों में मटर के दाने के आकार की गोलाकार संरचनाएं होती हैं। जैसे हमारे शरीर के अलग-अलग अंगों में ये स्थित होती हैं, आप देख सकते हैं मटर के दाने के आकार की ये गोलाकार संरचनाएं होती हैं और सामान्यतः इनका आकार कैसा होता है? मटर के दाने के आकार का। लेकिन अस्वस्थ स्थितियों में इनमें सूजन भी हो जाती है। अगर इनमें अचानक सूजन हो जाए तो ये कैंसर का भी संकेत देती है। तो Bubonic Plague में जो इसका बैक्टीरिया है वो लिम्फ नोड में प्रवेश कर जाता है। और किस तरह से लक्षण सामने आते हैं? लक्षण बुखार के रूप में, सिरदर्द के रूप में, कमजोरी के रूप में, आपके शरीर में दर्द होगा, दर्द के रूप में, lymph nodes में सूजन के रूप में सामने आते हैं। और Bubonic Plague जैसा कि अभी आपको बताया था, सामान्यतः आमतौर पर पिस्सू के काटने से होता है। यदि बैक्टीरिया आपके ब्लड स्ट्रीम में प्रवेश कर जाए, यानी आपके रक्त प्रवाह में प्रवेश कर जाए, तो उसके कारण जो Plague होता है उसको कहते हैं septicaemic plague. Bubonic plague, plague के इलाज न होने पर ही आपको सेप्टिसेमिक Plague सामान्य तौर से होता है और इसके जो लक्षण हैं वो और ज्यादा गंभीर होते जाते हैं। इसमें लक्षण और क्या हो जाते हैं? पेट में दर्द होता है, शोक, शोक आते हैं आपको बार-बार, त्वचा में रक्त स्राव होता है यानी ब्लीडिंग होती है आपकी स्किन में, उपांगों का काला पड़ जाता है, जैसे आपके पैर की अंगुलियां और नाक, इनमें ये ब्लैकिश होती चली जाती हैं और ये पिस्सू के काटने से या किसी संक्रमित जानवर को छूने से होता है। इसी तरह से जो आपको तीसरा रूप इसका बताया था, जिसको हम pneumonic plague के नाम से जानते हैं, ये सबसे खतरनाक होता है और हमेशा ज्यादातर ये घातक ही होता है। इसमें आपका जो Plague का बैक्टीरिया है ये फेफड़ों में प्रवेश कर जाता है और अन्य लक्षणों के साथ-साथ इसमें तेजी से निमोनिया फैलता है।
Plague का एकमात्र रूप है जो संक्रामक बूंदों द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और इसलिए सबसे अधिक संक्रामक भी होता है, सबसे तेज गति से ये फैलता है और इसी पर विशेष तौर से ध्यान देने की आवश्यकता होती है। black death यानी अब हम इसके प्रभावों को भी जानेंगे और देखेंगे कि क्या आधुनिक समय में इनसे बचने के कोई उपाय चौदहवीं शताब्दी से ज्यादा बेहतर हमारे सामने आए हैं। लेकिन उससे पहले देख लेते हैं कि जो चौदहवीं शताब्दी में तेरह सौ छियालीस से तेरह सौ तिरपन तक लगभग सात सालों से विश्व में एक महामारी फैली थी, खासतौर से पश्चिमी यूरोप में, जिसमें पश्चिमी यूरोप की लगभग आधी जनसंख्या 50 मिलियन लोगों की डेथ हुई थी और इसलिए उसको black death के नाम से जानते हैं। क्या वो विश्व इतिहास की सबसे बड़ी महामारी थी? 1918 से 1920 में फैली इन्फ्लुएंजा बीमारी, जिसको spanish flu के नाम से भी जाना जाता है, उससे पहले कि वो सबसे बड़ी महामारी मानी जाती है। लेकिन इतिहास में कुछ अध्ययन हमें ये भी बताते हैं कि चौदहवीं शताब्दी में अगर हम जनसंख्या के स्तर को देखें और जनसंख्या के स्तर के अनुरूप black death में होने वाली मृत्यु का आंकड़े पर विचार करें तो वो इतिहास की सबसे घातक बीमारियों में शामिल थी। लेकिन इस black death का जो प्रभाव था वो जीवित लोगों पर ज्यादा पड़ा। जीवित लोगों पर प्रभाव किस प्रकार से ज्यादा बढ़ा? क्योंकि 2022 में नेचर पत्रिका में एक लेख प्रकाशित हुआ और उसने कहा कि कुछ आनुवंशिक उत्परिवर्तनों यानी जो जेनेटिक म्यूटेशन होता है, जेनेटिक म्यूटेशन का क्या मतलब हुआ अभी हम आपको बताएंगे। कुछ आनुवंशिक उत्परिवर्तनों से जीवित रहने की संभावना 40% अधिक बढ़ी। जैसे हम किसी बैक्टीरिया से या किसी वायरस से जब पीड़ित होते हैं तो हमारे शरीर का जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो एंटीबॉडीज का निर्माण करती है ताकि हमारा शरीर उस बीमारी से लड़ सके। जैसे कोरोना से अगर कोई संक्रमित होता है तो प्रारंभ में हमारे शरीर की एंटीबॉडीज ही उस रोग से लड़ने का प्रयास करती है। और अगर किसी बीमारी से लड़ने के लिए वैक्सीन का निर्माण होता है तो वो भी वैक्सीन का निर्माण इसी आधार पर होता है कि हमारे शरीर में एंटीबॉडीज का निर्माण हो और शरीर उस रोग से लड़ने में सक्षम हो। जब किसी बीमारी से शरीर पीड़ित होता है और एंटीबॉडीज का निर्माण होता है तो शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता को हमारे शरीर को आदत हो जाती है कि अगली बार अगर उस बीमारी से पीड़ित होगा तो स्वाभाविक रूप से एंटीबॉडीज का निर्माण होगा। इस वजह से ये पत्रिका ये बताती है कि इसने मनुष्य में कुछ इस तरह के जेनेटिक म्यूटेशंस को यानी आनुवंशिक उत्परिवर्तनों को बढ़ावा दिया, जिससे मनुष्य के जीवित रहने की संभावना लगभग 40% अधिक हो गई। इसका एक हिस्टोरिकल इंपैक्ट भी माना जाता है, विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। और वो हिस्टोरिकल इंपैक्ट यह है कि 15वीं शताब्दी से जब यूरोप अलग-अलग महाद्वीपों में समुद्री यात्राएं कर रहा था और अलग-अलग महाद्वीपों के समुद्री रास्ते खोज रहा था, जिसने व्यापारिक वाणिज्यिक क्रांति को और आज तक उसके वाणिज्यिक क्रांति को जन्म दिया और आज तक उसके प्रभाव हमें साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के रूप में दिखाई देते हैं, वो वस्तुतः यूरोप के लोग उसमें इसीलिए कामयाब हुए क्योंकि यूरोप के लोगों में संक्रामक रोगों से लड़ने की शक्ति बेहद ज़्यादा हो चुकी थी। जब कोई व्यक्ति समुद्र की यात्राओं पर उस समय निकलता था तो संक्रामक रोगों से पीड़ित होने की उसकी संभावना बहुत ज़्यादा होती थी। लेकिन चौदहवीं शताब्दी के black death की वजह से यूरोप के लोगों में संक्रामक रोगों से लड़ने की शक्ति ज़्यादा हुई और वो दुनिया के अलग अलग क्षेत्रों में पहुंचे और वहां पर अपने वाणिज्यिक केंद्रों को स्थापित किया और साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद की शुरुआत हुई, जिसके प्रभाव हमें आज भी दिखाई देते हैं। ये उसका एक हिस्टोरिकल इंपैक्ट के रूप में इतिहासकारों के बीच बहस है। हालांकि इस उत्परिवर्तन की वजह से, इस म्यूटेशन की वजह से सीधे तौर पर कुछ ऑटो इम्यून बीमारियां भी जुड़ी हैं। ऑटो इम्यून का मतलब क्या है कि जब हमारे शरीर की एंटीबॉडीज जो निर्माण होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है, वो शरीर की कोशिकाओं पर ही हमला करना शुरू कर देती है। बाहर से कोई चीज, बाहर से कोई संक्रामक बीमारी या कोई बैक्टीरिया या कोई वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो एंटीबॉडीज उससे लड़ती है, लेकिन कई बार हमारे ये एंटीबॉडीज हमारे ही शरीर की कोशिकाओं पर प्रहार कर देती हैं, उससे ऑटो इम्यून डिजीज पैदा होती है। तो ये भी बताया गया कि ये जो उत्परिवर्तन है, ये जो म्यूटेशन है, हमारे शरीर में कुछ ऑटो इम्यून बीमारियों के लिए भी जिम्मेदार है और इसीलिए जो चौदहवीं शताब्दी की घटना है उसका प्रभाव आज तक भी विद्यमान है ऑटो इम्यून बीमारी के रूप में। लेकिन वर्तमान में जो Plague फैल रहा है, जो Plague का जो केस ओरेगन में मिला है, उससे चिंता करने की आवश्यकता नहीं है और उसका कारण यह है कि आधुनिक समय में मनुष्य ने बेहतर एंटीबायोटिक्स का निर्माण कर लिया है। चौदहवीं शताब्दी में एंटीबायोटिक्स नहीं थी, लेकिन आज Plague के तीनों रूपों से लड़ने के लिए, चाहे वो ब्यूबोनिक हो, चाहे सेप्टिसेमिक हो और चाहे तीसरा रूप हो जिसको हम pneumonic कहते हैं, उन तीनों से लड़ने के लिए हमारे पास बेहतर एंटी एंटीबायोटिक्स हैं और इसलिए इससे घबराने की जरूरत नहीं है। आज 1930 के दशक के बाद दशक तक जो bubonic plague है वो अतीत की बात हो चुकी थी। आज भी हर साल कुछ हजार मामले सामने आते हैं, जिसमें से ज्यादातर मामले Madagascar, Democratic Republic of Congo और पेरू में आते हैं, लेकिन उनमें जो डेथ का प्रतिशत है वो केवल 11 प्रतिशत है। और इसका कारण क्या है? इसका कारण है आधुनिक एंटीबायोटिक्स जो वाई पेस्टिस द्वारा उत्पन्न खतरे से निपटने में बेहतर तरीके से सहायक है और मनुष्य को आज पहले के मुकाबले बेहतर स्वच्छता का भी ज्ञान है। तो इन सभी वजहों से इससे घबराने की आवश्यकता नहीं है और एंटीबॉडीज का उसमें बहुत बड़ा रोल है। तो सबसे पहले अंत में एक प्रश्न देख लेते हैं, Plague बीमारी किससे जनित होती है, यानी किससे उसका निर्माण होता है, किस प्रकार से वो जन्म लेती है? वायरस जन्य, बैक्टीरिया जन्य, प्रोटोजोआ जन्य या उपर्युक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए ताकि सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।